हिलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज, मैं भारत के अद्भुत राजे उत्तर प्रदेश और इसके प्रसिद स्थानों के बारे में बात करने के लिए बेहद उत्साहित हूं, जहां आपको निश्चित रूप से जाना चाहिए। तो चलिए सुरू करते हैं। सबसे पहले, हमारे पास आगरा में स्थित प्रतिश्थित ताज महल है। इस शानदार सफेद संगमर्मर के मगबरे का निर्मान समराट शाह जहां ने अपनी प्रियपत्नी मुम्ताज महल की आद में करवाया था। यह युनेस्को की विश्व धरोहर स्थल है और दुनिया के नए साथ आश्चरियों में से एक माना जाता है। जटिल वास्तुकला और इसके पीछे की प्रेम कहानी ताज महल को एक अवश्य देखने योग्यस्थान बनाती है। हमारी सुची में अगला स्थान वारानसी का है, जिसे काशी या बनारस के नाम से भी जाना जाता है। यह दुनिया के सबसे पुराने बसे शहरों में से एक है और हिंदूों के लिए अत्यदिक आध्यात्मिक महत्वर रखता है। पवित्र गंगा नदी के किनारे के घाद देखने लायक होते हैं, खास कर शाम की आरती समारों के दौरान। वारानसी की संकरी गलियों की खोज करना और अनुष्ठानों और सांस्कृतिक गतिविधियों को देखना एक ऐसा अनुभव है जिसे आप कभी नहीं भूलेंगे। अब बात करते हैं पौरानिक कथाओं और धार्मिक महत्व से भरपूर नगरी अयोध्या की। ये भगवान राम का जन्मस्थान माना जाता है और हर साल लाखोँ भक्तों को अकरशित करता है। ये शहर दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक आयोजन कुंघ मेले की मेजबानी के लिए प्रसिध है जो हर बारा साल में होता है। तीन पवित्र नदियों, गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम इस्थान की आध्यात्मिक आभा को बढ़ाता है ये उत्तर प्रदेश के आश्चरियों की कुछ जलकिया हैं एतिहासिक्स मारकों से लेकर आध्यात्मिक स्थलों तक इस राज्य में हर किसी के लिए कुछ न कुछ है इसलिए अपनी यात्रा सूची में उत्तर प्रदेश को शामिल करना सुनिश्चित करें और इसकी सुन्दर्ता और विविद्ता का पता लगाएं आज के वीडियो के लिए बस इतना ही यदि आपने इसका आनंद लिया तो इसे लाइक करना और अधिक से दिस्यता लेना न भूलें मुझे कमेंट में बताएं कि आप उत्तर प्रदेश की किस जगह पर जाने के लिए सबसे ज़्यादा उत्साहित हैं धन्यवाद